केशाओ जी, मैं आपकी पास से पूरी तरह सर्मात हूँ, कि तो आप भी मेरी मजबूरी समझने का प्रयत्न कीजिए, यदि मैंने आपकी सहायता की, तो विरोधी दल मेरे दो जाएगे, जो मेरी और मेरे परिवार के हित्मे नहीं होगा। केशाओ जी, मैं कठिनाई से नहीं ड़ता है, पर अंतु जान बूच कर अपने परिवार को कठिनाई में नहीं डाग सकता है। मुझे संग्यान है, कि छत्रपति सिवाजी महराज ने जिस पूर्ण स्वाराज की कल्बला की थी, वो आज, आज कहीं लुप्त होता जा रहा है, हम अपने ही अपनों का खोन बहाने में लगे हुए हैं, अगर इस सब ऐसे ही चलता रहा, तो आने वाला समय महराठों का काला इतिहास बन जाएगा, कि शवची, में संदेह में व्यापारी हो, और धन को रिण पर देना ही मेरा व्यापार है, कि तिनके शवची, ए बास सब चांगते हैं, कि शंकर जी जोशे, धन के काम में कभी पीछे नहीं रहता, धन क्या है, धन दो हाथ का मैल, कभी चड़ता है, क जिनता में, मेरे हाथ बाल रखे, कि अगर आप कहें, तो मैं आपको एक सुझावत, आप एक ड़केत दल बना कर, रात्री के समय मेरे घर पर हलला बोल दीजे, में तिजोरियों में पर्यात धन रख छोड़ूँ, जिसे आप आसानी से ले चाहिए, इससे विरोधी दलों को भनक तक नहीं लगीगी, और आपकी सहायता हो जाएगी, फिरहाल मानो कल्यान की सेवा के लिए, मुझे इस से अच्छा दूसरा कोई उपाय नहीं सुझ रहा है केशांची,